Good morning class. आज आप लोगों को सबसे पहले तो ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह करे कि जल्द से जल्द ये कोरोना वगैरह ख़त्म हो और आप लोग जो है वापस अपनी क्लासेस वगैरह करें। ठीक है, इसी शुभकामनाओं के साथ आइए स्टार्ट करते हैं। हम लोगों ने लास्ट क्लास में यानी कि जो लेक्चर फाइव था वहाँ पे हम लोगों ने डिस्कस किया है रिटायरमेंट। रिटायरमेंट के कई सारी चीज़ें हमने बताई आपको, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालना, गेनिंग रेशियो निकालना, रिवैल्यूएशन में कोई चेंजेस नहीं है, गुडविल का ट्रीटमेंट कैसा है, ये सब हमने आपको बता दिया था। आज हम लोग उसी के आगे डिस्कस करेंगे उसके प्रैक्टिकल कुछ प्रॉब्लम्स। मैंने कल ही आप लोगों से कहा था, यानी कि लेक्चर फाइव में ही मैंने बोला था कि नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे। तो आज हम लोग सिर्फ प्रॉब्लम्स ही डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के, क्योंकि जब हम लोग प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं ना तो बहुत सी चीजें जो हम लोगों के दिमाग से स्किप कर जाती हैं ड्यूरिंग द थ्योरी, वो सॉल्यूशन में आ जाती है जब हम सॉल्व करते हैं उस प्रॉब्लम को। तो और बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जिनको हम सॉल्व करते करते सीख जाते हैं। बाकी सबसे अच्छा तरीका है कि जब आप लेक्चर करें तो उसमें होमवर्क दिया रहता है ना, होमवर्क जरूर करें, क्योंकि होमवर्क करने पे क्या होगा कि अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो आप मेरे से डिस्कस कर सकते हो, और टीचर्स को भी कॉन्फिडेंस रहता है कि हाँ नहीं बच्चा कर रहा है तो फिर बताने में भी अच्छा लगता है। ठीक है, आई तो एक कोई बड़ा क्वेश्चन उठाते हैं ताकि उसमें सारी चीजें हों, रिवैल्यूएशन अकाउंट भी हो, कैपिटल भी हो। आइए तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं illustration number twelve. Illustration number twelve, the balance sheet of Ashish, Suresh and Lokesh who were sharing profit in the ratio of five is to three is to two is given below as on March 31st, 2017. Capital दिया हुआ है Shyam, Gagan, Ram. Land, building, plant and machinery, furniture and fittings, stocks and debtors, cash in hand. Operating expense liability में दिया हुआ, उसका मतलब ये आउटस्टैंडिंग है। क्रेडिटर्स रिजर्व, अब इसका क्या करना है? स्टॉक आर वैल्यूड 1,72,000, कितने पे वैल्यू हुआ? 1,72,000। सबसे पहले स्टॉक देखिए, पहले कितना था 185, फिर 172 पे वैल्यूड हुआ, कम हो गया, डिक्रीज, यानी कि किधर जाएगा? रिवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट साइड में। Furniture and fittings valued 80,000, बढ़ गया, क्या हो गया? इंक्रीज, किधर जाएगा? रिवैल्यूएशन अकाउंट के क्रेडिट साइड में।
फिर क्या कह रहा है? Profit share of Suresh till date of retirement to be calculated on the basis of last year profit two lakhs. अच्छा, An amount of rupees 10,000 due from Mr. Deepak, a debtor, was doubtful and a provision for the same was required. तो to provision for doubtful debt debit में जाएगा दस हजार रुपए का। Goodwill of the firm was valued 2 lakh, 2 lakh rupees goodwill firm की valued की गई है। Suresh was paid 40,000 immediately on retirement and the balance was transferred to his loans account. यानी कि उसको चालीस हजार रुपए सुरेश को तुरंत दे दिया गया रिटायरमेंट के समय और बैलेंस लोन कर दिया। Ashish and Lokesh were to share profit in the ratio of three to two. Prepare revaluation account, capital account and balance sheet of reconstituted firm. तो देखिए रिवैल्यूएशन अकाउंट, स्टॉक देखिए पहले कितने का था वन लाख एटी फाइव थाउजेंड, फिर कितने का हो गया वन सेवेंटी टू, कितना कम हो गया थर्टीन थाउजेंड। ये थर्टीन थाउजेंड आप डेबिट साइड में शो करिए स्टॉक का। फर्नीचर इंक्रीज हुआ है थ्री थाउजेंड, क्रेडिट में जाएगा। प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेप्ट दस हजार रुपए डेबिट में जाएगा। आइए दिखाते हैं आपको, ये देखिए stock thirteen thousand, provision for doubtful debt ten thousand, furniture three thousand, total किया ट्वेंटी थ्री। डेबिट साइड में अगर ट्वेंटी थ्री है तो क्रेडिट साइड में भी कितना होना चाहिए ट्वेंटी थ्री, लेकिन क्रेडिट साइड में सिर्फ है कितना थ्री, तो बैलेंस कितना आया twenty thousand. It's mean that is the loss, और लॉस बटेगा तीनों में, कौन से रेशियो में, तो उनका ओल्ड रेशियो। ओल्ड रेशियो कहां दिया है सर, ओल्ड रेशियो क्वेश्चन में दिया हुआ है five is to three is to two, बांट दो, पांच तीन और दो के रेशियो में बांट दो तो दस छह चार बढ़ गया। अब आइए कैपिटल अकाउंट पे, खत्म, रिवैल्यूएशन अकाउंट बन गया आपका। एग्जाम में अगर हम एमसीक्यू में मान लीजिए सर यही क्वेश्चन अगर एमसीक्यू में पूछा, पहली चीज तो बीकॉम में आपके नहीं पूछेगा, डेढ़ घंटे का पेपर होता है, एक चीज तो ये क्लियर कर लो। सर अगर मान लीजिए हम कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम दिए, पीजीटी वगैरह, या कभी भी कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम दिए, तब जैसे अभी एग्जाम्पल के तौर पे बीएचएल में वैकेंसी आई है, बीकॉम पास मांगा है सेवेंटी परसेंट के साथ, और आप माशाल्लाह आप लोगों के परसेंटेज भी अच्छे आते हैं, सर अगर यही क्वेश्चन आ गया तब क्या करेंगे? तो आपसे यही फुल फ्लेज क्वेश्चन आएगा और ऐसे ही पूछेगा कि रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट बताइए या लॉस बताइए, तो आप कैलकुलेट करोगे। इसीलिए प्रैक्टिकल पढ़ना भी बहुत जरूरी होता है, और अकाउंटिंग में प्रैक्टिकल के अलावा कुछ है नहीं। आइए तो सबसे पहले कैपिटल, श्याम का सात बीस, गगन का चार पंद्रह, राम का तीन पैंतालीस, सात बीस, चार पंद्रह, तीन पैंतालीस, सात बीस, चार पंद्रह, तीन पैंतालीस। ये क्या हो गया? Opening capital to balance BD देखिए लिखा हुआ है। रिजर्व फंड ओल्ड रेशियो में बांट दीजिए। रिजर्व फंड कितना है? रिजर्व फंड है इनका वन लाख एट्टी थाउजेंड, इसको बांट दीजिए, five is to three is to two, one lakh eighty thousand को five is to three is to two, ninety, fifty four, thirty six. Loss on revaluation ये आया ही है, ठीक है। अब प्रॉफिट जो जा रहा है उसका हिस्सा, तो प्रॉफिट कितना था ये देखिए, Suresh was sorry profit share of Suresh till the date of retirement is to be calculated on the basis of the firm last year profit. Last year profit कितनी थी? दो लाख रुपए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि सुरेश रिटायर कब हो रहा है। सुरेश रिटायर हो रहा है तीस जून दो हज़ार सत्रह, और ये बैलेंस शीट कब क्लोज हो रही है? इकतीस मार्च। अप्रैल, मई, जून, तीन महीने का प्रॉफिट निकालिए। Three divide by twelve, two lakh into three divide by twelve, कितना आया? फिफ्टी थाउजेंड। अब इसमें सुरेश का रेशियो जरा देखिए, five is to three is to two, जिसमें आशीष, सुरेश और लोकेश, सुरेश का रेशियो है three by ten, two by ten और फाइव बाई टेन। तो फिफ्टी थाउजेंड का थ्री बाई टेन कर लीजिए, कितना आया? फिफ्टीन थाउजेंड। तो profit and loss suspense account कितना आ गया भाई? फिफ्टीन थाउजेंड। फिर से समझा देता हूं मैं, आशीष, सुरेश और लोकेश का रेशियो है five is to three is to two. दो लाख रुपए पिछले साल का प्रॉफिट दिया हुआ है, कह रहा है उसी के बिहाफ पे इनका प्रॉफिट निकालिए, तो तीन महीने का निकाल लीजिए क्योंकि जून में रिटायर हो रहा है दो हज़ार सत्रह, और क्लोजिंग आपने इकतीस मार्च को कर दी, तो तीन महीने का आपने प्रॉफिट निकाला, आया वो फिफ्टी थाउजेंड, उसमें सुरेश का हिस्सा थ्री बाई टेन। सर सुरेश का ही क्यों निकाला, आशीष लोकेश का क्यों नहीं निकाला? बेटा आशीष लोकेश थोड़ा ना रिटायर हो रहे हैं, रिटायर तो सिर्फ सुरेश हो रहा है। <coughs> सॉरी, तो जो जाएगा उसी को उसका हिस्सा मिलेगा ना भाई, तो पंद्रह हजार दे दिया। अब सर अब आप निकालिए गुडविल। अगली प्रॉब्लम, गुडविल निकालने के लिए आपको गेनिंग रेशियो निकालना पड़ेगा।
गेनिंग रेशियो का फॉर्मूला है न्यू माइनस ओल्ड, तो आशीष और लोकेश का निकलेगा, सुरेश तो रिटायर हो रहा है, आशीष का new ratio three by five और लोकेश का new ratio two by five minus minus old ratio five by ten, two by ten, LCM fifty, बीस, टेन बाई फिफ्टी, यहां पे भी fifty, thirty, fifteen, fifteen by fifty, fifteen is to ten, और छोटा कर लो three is to two, gaining ratio आ गया। गुडविल वैल्यूड निकाल लो, क्वेश्चन में दिया हुआ है goodwill of the firm was valued two lakh, दो लाख रुपए की वैल्यूएशन की गई गुडविल की, ठीक है, दो लाख इंटू और निकाल लीजिए आप थ्री बाई टेन, तो ये आ गया सिक्सटी थाउजेंड। अब इस सिक्सटी थाउजेंड को थ्री टू टू के रेशियो में बांट दो, gaining ratio three by five, two by five, अच्छा अच्छा अच्छा, sorry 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 sorry, हाँ हाँ ठीक, गेनिंग रेशियो उतना ही आएगा ना टेन, हाँ गलती होगी मेरे से, एक ध्यान नहीं दिया, सॉरी सॉरी सॉरी, हम्म, सब कुछ सही है, कोई दिक्कत नहीं है। आइए यहाँ पे एलसीएम आया ten, six, five, one by ten, ten, four, two by ten, one is to two, बांट दीजिए, one by three, twenty thousand Ashish and forty thousand Lokesh. तो सुरेश को मिल रहा है आशीष की तरफ से, Ashish capital by Ashish capital twenty thousand, by Lokesh capital forty thousand. और आशीष और लोकेश दे किसको रहे हैं? सुरेश को, तो to Suresh capital twenty thousand, forty thousand, और लॉस आपने लिख ही दिया है।
क्लियर है? अब टोटल करिए। तो सबसे पहले सुरेश का मामला निपटा दीजिए, सुरेश जा रहे हैं, इनको भेज दीजिए। सुरेश का टोटल किया, अच्छा रिजर्व फंड भी बढ़ जाएगा ओल्ड रेशियो में, बताई था। टोटल किया five lakh forty four thousand, इसमें से सिक्स माइनस किया फाइव लाख थर्टी एट, फिर उसमें से फोर्टी माइनस किया तो four lakh ninety, sorry six minus किया फाइव लाख थर्टी एट। अब क्वेश्चन में ये कह रहा था कि फोर्टी थाउजेंड आपने कैश दे दिया सुरेश को और बाकी क्या कर दिया लोन, तो उसको जितना कैश दिया है, कैश जितना दिया है चालीस हजार रुपए ये लिख दीजिए, और जो बाकी बचा वो क्या हो गया लोन फोर्टी एट थाउजेंड। और बाकी आशीष और लोकेश की क्लोजिंग कैपिटल कितनी आई सेवन एट्टी, थ्री थर्टी सेवन। अब आप बैलेंस शीट बनाइए। बैलेंस शीट में सबसे पहले लायबिलिटी साइड में आइए। लायबिलिटी साइड में सबसे पहले आशीष की कैपिटल, लोकेश की कैपिटल जो क्लोजिंग आई वो लिख दीजिए। सुरेश का लोन, क्योंकि सुरेश को तो पूरा पैसा दिया नहीं है, four lakh ninety eight thousand. Sundry creditor one lakh twenty four thousand, outstanding expense sixteen thousand. Land में कोई चेंजेस नहीं, बिल्डिंग में कोई चेंजेस नहीं, प्लांट एंड मशीनरी में कोई चेंजेस नहीं, फर्नीचर तीन हजार रुपए से बढ़ गया था एट्टी थाउजेंड, स्टॉक घट गया था। फिर सन्ड्री डेटर्स में प्रोविजन किया था दस हजार रुपए का बैड डेप्ट का, ये आ गया one lakh sixty two thousand. Cash आपके पास एक लाख इक्कीस हजार रुपए की थी, जिसमें से चालीस हजार रुपए आपने सुरेश को दे दिया, तो क्लोजिंग कैश बचा एट्टी वन थाउजेंड। और प्रॉफिट एंड लॉस का सस्पेंस फिफ्टीन थाउजेंड, क्योंकि वो जो प्रॉफिट एंड लॉस दिया था आपने सस्पेंस में जा रहा है ना, दिखा रहा हूं मैं ये कि अभी ईयर तो कंप्लीट हुआ नहीं तो सस्पेंस में ही तो डाला जाएगा। टोटल किया seventeen lakh fifty five thousand, seventeen lakh fifty five thousand, that's it, simple. अब नेक्स्ट टॉपिक है एडजस्टमेंट ऑफ partner कैपिटल। अभी मैंने आपको सिंपल प्रॉब्लम बताया था, adjustment of partner capital at the time of retirement of death. जब पार्टनर एक्सपायर हो जाता है या मान के चलो रिटायर हो जाता है, the remaining partner may decided to adjust their capital contribution in their profit sharing ratio. जैसे हम लोग एडमिशन के समय पे एडजस्टमेंट ऑफ पार्टनर जब पढ़े थे, एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल पढ़े थे, तो जो पार्टनर आ रहा है वो जितने शेयर के लिए आ रहा है उसी प्रपोर्शन में हम लोग अपने कैपिटल को एडजस्ट करते थे। In such a situation, the sum of balance in the capital of continuing partner may be treated as the total capital of the new firm unless specified otherwise.
Then to ascertain the new capital of the continuing partner, the total capital of the firm is divided among the remaining partner as per the new profit sharing ratio, and the excess or deficiency of capital in the individual capital account may be worked out. जैसे हम लोगों ने एडमिशन में किया था कि अगर एक्सेस है तो विड्रॉ कर, ड्रॉइंग कर लेंगे, और अगर कम है तो इंट्रोड्यूस कराएँगे। वही सेम प्रोसेस हमें यहाँ पे भी अडॉप्ट करना है, कोई बदलाव नहीं है यहाँ पे। जो हमने वहाँ पे किया था वही सेम चीज हमें यहाँ पे करना है, कुछ भी अलग से नहीं करना है। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल के तौर पे, Mohit, Neeraj, Sohan are partner in a firm sharing profit in the ratio of two is to one is to one. Neeraj retire, Mohit and Sohan decided that the capital of the new firm will be fixed at rupees एक लाख बीस हजार। The capital account of Mohit and Sohan show a credit balance 82,000 and 41,000 respectively. इनकी कैपिटल थी 82,000 और 41,000। After making all the adjustment, calculate the actual cash to be paid off और bought by continuing partner. तो सबसे पहले तो जो न्यू फर्म का इन्होंने कैपिटल फिक्स किया वो कितना फिक्स किया है, 1,20,000। मोहित, नीरज और सोहन पार्टनर, जिसमें से नीरज रिटायर हो रहा है, नीरज, तो नया जो रेशियो बच रहा है वो टू इज टू वन। तो इसका मतलब जो 1,20,000 रुपए है इसको आप टू इज टू वन के रेशियो में बांट दीजिए। तो मोहित का हुआ 80 और सोहन का हुआ 40, 80 एंड 40, ये न्यू कैपिटल हुई। आपकी एग्जिस्टिंग कैपिटल कितनी है, 82, होनी कितनी चाहिए 80, यानी कि आपकी कैपिटल ज्यादा है तो 2000 आप ड्रॉइंग कर लीजिए, निकाल लीजिए। और यहाँ पे देखिए सोहन का 41 हो रहा है क्लोजिंग, और न्यू कैपिटल कितनी है 40, यानी कि ज्यादा है। तो यहाँ देखिए एंट्री क्या किया इन्होंने, मोहित कैपिटल 2000 रुपए निकाला, सोहन ने 1000 रुपए निकाला, to cash excess capital withdrawn by Sohan, जो एक्सेस कैपिटल था उसको सोहन ने विड्रॉ कर लिया। भाई ये देखिए ना, आपका जो न्यू कैपिटल वो 1,20,000 था, टू इज टू वन के रेशियो में बांटा तो आपकी कैपिटल होनी चाहिए 80 और 40, और पुरानी कैपिटल आपकी 82 और 41 है, ज्यादा है ना न्यू कैपिटल से, तो जितना ज्यादा उतना विड्रॉ कर लेंगे, अगर कम होता तो लेकर आते।
जैसे यहाँ Asha, Deepa and Lata are partner in a profit sharing ratio three to two to one. Deepa retire हो गई, new profit sharing ratio three to one हो गया, थ्री टू वन। कह रहा है revaluation of goodwill accumulated profit the capital account of Asha and Lata showed a credit balance एक साठ और अस्सी, यानी कि जो इनकी एग्जिस्टिंग कैपिटल है वो टोटल दो लाख चालीस हजार रुपए की है। एक साठ और अस्सी जोड़ेंगे तो दो चालीस की हो गई। It was decided to adjust the capital of Asha and Lata in their new profit sharing ratio. ये अपने जो कैपिटल उसको न्यू प्रॉफिट शेयरिंग, तो ये जो दो लाख चालीस हजार रुपए है इसको आप बांट दीजिए थ्री बाई फोर और दो लाख चालीस हजार वन बाई फोर, तो ये लता का आ गया साठ हजार और आशा का आ गया एक लाख अस्सी हजार। ये देखिए इतना होना चाहिए, एक अस्सी और साठ है कितना, एक साठ और अस्सी, इनका कम है, होना है एक अस्सी चाहिए, तो बीस हजार ये लेकर आएँगे, इंट्रोड्यूस कैपिटल करेंगे। इनका साठ होना चाहिए, अस्सी है, यानी कि बीस हजार ये ड्रॉइंग करेंगी, विड्रॉ करेंगी। तो Lata capital account debit to cash, Lata निकालेंगी पैसा या बैंक, और bank account debit to Asha capital, क्योंकि आशा पैसा लेकर आएँगी। क्लियर है? एक बार देख लीजिए, ये है वर्किंग पूरा। आशा और लता की दोनों कैपिटल जोड़ी तो दो लाख चालीस हजार आया। New profit sharing ratio three to one, तो थ्री टू वन के रेशियो में जब बांटा तो आशा का हुआ एक अस्सी और लता का हुआ सिक्सटी, और आशा और लता की जो कैपिटल दी हुई है एक वन सिक्सटी और एट्टी, यानी कि जितनी होनी चाहिए उसमें आशा का बीस हजार कम है तो आशा लेकर आए, और लता का बीस हजार ज्यादा है तो लता बीस हजार निकाल लें, ड्राइंग कर लें। ठीक है, चलिए बाकी आपकी नेक्स्ट क्लास में, और बाकी आप होमवर्क वगैरह करिए। ठीक है, चलिए, थैंक यू क्लास।